हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर VATSLA SHARMA फिर एक बार अपनी विधि की पाठशाला में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं डिस्कस करने जा रही हूँ आपके साथ jurisprudence की डेफिनेशन जो कि सर Holland ने दी है। देखिए, jurisprudence की डेफिनेशन कई जूरिस्ट ने दी है, जिसमें से इंपॉर्टेंट है ऑस्टिन, सामंड, जो मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में मैंने जिनके बारे में आपको डिटेल में बताया हुआ है। आज हम बात करने जा रहे हैं Holland की डेफिनेशन। तो देखिए, समझते हैं कि Holland ने jurisprudence यानी कि विधि शास्त्र के बारे में क्या कहा है। Holland कहते हैं jurisprudence is the formal science of positive law. सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर यह जानना जरूरी है कि ऑस्टिन की डेफिनेशन को ही फॉलो करते हुए उसी में और आगे अपनी बातों को इंक्लूड करते हुए Holland ने अपनी डेफिनेशन को दिया है। यानी कि कहीं ना कहीं हमें ऑस्टिन को पहले समझना होगा। ऑस्टिन ने कहा था philosophy of positive law is called jurisprudence. देखिए वहां पर उन्होंने जो वर्ड यूज किया है फिलोसफी ऑफ पॉजिटिव लॉ, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ऑफ पॉजिटिव लॉ दोनों में ही कॉमन है। अंतर क्या है, ऑस्टिन ने फिलोसफी बोला है और Holland ने यहाँ पर देखिए फॉर्मल साइंस वर्ड यूज किया है। जब हम ऑस्टिन की फिलोसफी की बात करते हैं कि जहां पर दर्शन, लेकिन उनका वहां पर मतलब दर्शन शास्त्र से ना होकर के विधि के सामान्य सिद्धांतों के वैज्ञानिक विश्लेषण से ही है। अब वहां पर Holland ने क्या किया है, Holland ने वहां से जो फिलोसफी वर्ड हटा करके फॉर्मल साइंस को यूज किया है। तो इस तरीके से देखिए Holland कहते हैं कि वास्तविक विधि का औपचारिक विज्ञानी विधिशास्त्र कहलाता है। अब यहाँ पर इस डेफिनेशन में हमारे सामने तीन पॉइंट निकल करके आ रहे हैं। पहला, पॉजिटिव लॉ क्या है, सेकंड साइंस क्या है और थर्ड फॉर्मल क्या है। तो चलिए एक एक करके बात करते हैं। देखिए जब पॉजिटिव लॉ की बात आती है तो यहाँ पर सेम वही मीनिंग है जो कि ऑस्टिन ने बताया है। पॉजिटिव लॉ का मीनिंग है law made by political superior, यानी कि किसी भी राज्य के अंतर्गत राज्य के द्वारा या संप्रभु के द्वारा राज्य में रहने वाले लोगों के लिए जो विधि के नियम बनाए गए हैं वो नियम पॉजिटिव लॉ कहलाते हैं। सेकेंड हम बात करते हैं साइंस के बारे में। या मैं एक बात आपको और बता दूं, पॉजिटिव लॉ में प्रेजेंट लॉ की बात की जाती है, law as it is not as it ought to be, यानी कि विधि कैसी है ना कि कैसी होनी चाहिए। सेकेंड हम बात करते हैं साइंस। साइंस का मीनिंग देखिए है सिस्टमैटिक स्टडी, यानी कि क्रमबद्ध अध्ययन करना।
विधि शास्त्र को कई लोगों ने विधि का ज्ञान कहा है, लोगों से मीनिंग यहाँ पर मैं जूरिस्ट की बात कर रही हूँ। कईयों ने कहा है कि विधि का ज्ञान है, लेकिन वहीं कई विधि शास्त्री कहते हैं विधि का विज्ञान है। तो देखिए, हम ज्ञान कहें चाहे विज्ञान कहें, कंक्लूजन निकल करके यही आता है, जिस विषय में हम विधि का अध्ययन करते हैं वो विषय विधि शास्त्र कहलाता है। पर फिर भी जब साइंस की बात आती है तो साइंस का मीनिंग होता है सिस्टमैटिक स्टडी करना, क्रमबद्ध अध्ययन करना। इसका मतलब Holland विधि शास्त्र में सिस्टमैटिक स्टडी की बात कर रहे हैं और इसीलिए वो विधि शास्त्र को प्रोग्रेसिव बताते हैं। प्रोग्रेसिव यानी कि उनका कहना यह है कि जैसे जैसे सामाजिक परिवर्तन होंगे तो उन्हीं सामाजिक परिवर्तनों के साथ विधि में भी सामाजिक परिवर्तन, मतलब विधि में भी परिवर्तन होंगे और विधि शास्त्र के अंतर्गत उन्हीं परिवर्तनों के साथ में विधि का अध्ययन किया जाता है। अब जो थर्ड यहाँ पर है फॉर्मल, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर यही है कि इसका मीनिंग क्या है, जिसको कि Holland ने कहा है औपचारिक। तो औपचारिक से उनका मतलब ये है कि ये कोई भौतिक साइंस नहीं है, यानी कि मटेरियल हमारे नियम नहीं है, भौतिक नियम ये नहीं है, बल्कि जो विधि के जो नियम हैं, विधिक नियम मानवीय व्यवहारों से संबंधित नियम होते हैं, यानी कि मानवीय व्यवहारों को, ह्यूमन बींग्स के आपसी रिलेशंस को मैनेज करने वाले जो रूल्स हैं वो यहाँ पर विधि शास्त्र के अंतर्गत आते हैं। देखिए, जब ऑस्टिन की, जब हम पॉजिटिव लॉ की बात करते हैं तो ऑस्टिन ने पॉजिटिव लॉ को कमांड के रूप में प्रेजेंट किया है कि जो लॉ है वो सवरन का कमांड होता है। लेकिन देखिए Holland क्या कह रहे हैं, Holland कह रहे हैं कि पॉजिटिव लॉ यानी कि लॉ बनाया तो स्टेट नहीं है, लेकिन वो बनाया क्यों है, वो कोई भौतिक नियम नहीं है, वो विज्ञान के कोई इस प्रकार के नियम नहीं है कि हम जिसमें पूरी तरीके से हम मटेरियल ऑब्जेक्ट के बारे में बात करें, बल्कि यहाँ पर मानव व्यवहारों से संबंध किस प्रकार, मानव व्यवहारों के संबंधों को किस तरह से रेगुलेट किया जा रहा है या उनके आपसी संबंधों को सही तरीके से चलाने वाली जो विधि है वो विधि शास्त्र के अंतर्गत आती है। एक एग्जाम्पल देते हुए कहा गया है कि मान लिया कि यदि हम बात करें कि एक लकड़ी का टुकड़ा भी है, वहीं पर एक हथौड़े का टुकड़ा भी है और दोनों ही किसी व्यक्ति के पास में दे दी जाती हैं, ठीक है। लेकिन अब वो व्यक्ति या तो उनको ऐसे ही छोड़ दे, दोनों चीजें उसके पास ही हैं, पर उनको वो शेप दे करके, वो लकड़ी को उठा करके और वो लोहे को टुकड़े को उठा करके यदि कुल्हाड़ी का रूप प्रदान कर दे तो यानी कि वो हमारा पूरा सिस्टमैटिक तरीके से वो यूजफुल हमारी चीज हमारी बन जाती है। तो यहाँ पर देखिए यही बात की गई है कि जब फॉर्मल साइंस की यहाँ पर बात आ रही है तो विधि शास्त्र के अंतर्गत विधिक संकल्पनाओं की केवल बात नहीं की गई है, बल्कि विधिक संकल्पनाओं की प्रणाली, यानी कि उसके तरीके की, उसके सिस्टमैटिक तरीके से यहाँ पर बात यहाँ पर की गई है। तो यहाँ पर हमें पूरी तरीके से क्लियर हो गया है कि Holland ने पॉजिटिव लॉ को बताया है। पॉजिटिव लॉ जो ऑस्टिन कह रहे हैं, वही बात यहाँ पर Holland भी कह रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं कि ये पॉजिटिव लॉ कमांड की तरीके से नहीं है, बल्कि राज्य में रहने वाले व्यक्तियों के मानवीय व्यवहारों से संबंधित नियमों की बात, विधिक नियमों की बात विधि शास्त्र के अंतर्गत आ रही है। ऑस्टिन ने अपना जब विधि शास्त्र का क्लासिफिकेशन दिया है तो उन्होंने कहा था कि विधि शास्त्र दो प्रकार का होता है, सामान्य तथा विशिष्ट। लेकिन जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि Holland कहते हैं कि औपचारिक विज्ञान की वो बात कर रहे हैं, वो भौतिक नियमों की बात नहीं कर रहे हैं। तो Holland ने ये तक कह दिया था कि विधि शास्त्र को किसी भी संबोधन के साथ देना उचित नहीं है। ना तो उसके साथ में हम, जैसा कि ऑस्टिन बता रहे हैं कि ना तो हम सामान्य को जोड़ें, ना हम विशिष्ट को जोड़ें, ना हम मनोवैज्ञानिक को जोड़ें, ना ही कोई और प्रकार का संबोधन हमको विधि शास्त्र के आगे लगाना है। केवल विधि शास्त्र को औपचारिक विज्ञान के रूप में हमको पढ़ना है। आशा करती हूँ कि आपको Holland का, Holland की जो डेफिनेशन है विधि शास्त्र की, ये बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। Thank you so much.